हमें अपने डेली लाइफ में कई बार लेंथ, मास, टाइम और टेम्परेचर जैसे क्वांटिटीज़ को मेजर करने की ज़रूरत पड़ती है। इसी के इम्पोर्टेंस के बारे में इस क्लास में हमें डिटेल में डिस्कशन करना है। आपके क्लास के Science और Maths के लिए ऐसे बहुत सारे एजुकेशनल कंटेंट आपको इन्फिनिटी लर्न पर मिल जाएंगे, जिनकी मदद से आप अपने स्टडीज़ को और बेटर बना सकते हैं और एग्जाम में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। इन कोर्सेज पर मैक्सिमम डिस्काउंट पाने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कीजिए। कूपन कोड डी जी टेन का यूज़ करके आप एडिशनल टेन परसेंट डिस्काउंट भी पा सकते हैं, जो कि केवल पहले टू हंड्रेड स्टूडेंट्स के लिए ही अवेलेबल है। तो चलिए जानते हैं मेजरमेंट क्या होता है और ये हमारे लिए क्यों इम्पॉर्टेंट है। हम लोग अपने डेली लाइफ में कई बार मेजरमेंट करते हैं। एग्जाम्पल के लिए जब हम कपड़े सिलवाते हैं तो कपड़े के लेंथ को मापा जाता है, उसको मेजर किया जाता है यूजिंग द मेजरिंग टेप, जो कि कुछ ऐसा दिखता है। स्कूल में भी जो हर पीरियड के बाद घंटी बजती है तो उसके लिए भी टाइम को मेजर किया जाता है और टाइम को मेजर करने के लिए क्लॉक यानी कि घड़ी का इस्तेमाल किया जाता है। जब हम फल या सब्जियां खरीदते हैं तो उसके लिए भी दुकानदार उसको मेजर करता है और मेजर करने के लिए बैलेंस यानी कि तराजू का इस्तेमाल किया जाता है। और जब हमें फीवर होता है तो डॉक्टर्स भी हमारे बॉडी के टेम्परेचर को मेजर करते हैं और टेम्परेचर को मेजर करने के लिए थर्मोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। आप देख सकते हैं कि चाहे हमें लेंथ को मेजर करना हो या मास को मेजर करना हो या टाइम को मेजर करना हो या टेम्परेचर को मेजर करना हो, उसके लिए हमें एक पर्टिकुलर डिवाइस या पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत पड़ती है। ऐसा इसीलिए क्योंकि हमारा सेंस ऑफ टच या सेंस ऑफ साइट मेजरमेंट के लिए रिलायबल नहीं है। किसी भी चीज़ को केवल देखकर या किसी भी चीज़ को केवल छूकर हम उसका करेक्ट मेजरमेंट नहीं कर सकते हैं। इसी वजह से हम कुछ इंस्ट्रूमेंट्स का इस्तेमाल करते हैं जिसकी मदद से एग्जैक्ट मेजरमेंट किया जा सकता है। Measurement is basically a process of comparison. इस स्टेटमेंट को ध्यान से समझिए। जब भी हम मेजरमेंट करते हैं तो एक्चुअल में हम एक यूनिवर्सली एक्सेप्टेड यूनिट को लेते हैं और उसको गिवन क्वांटिटी से कंपेयर करते हैं। हम बस देखते हैं कि उस यूनिवर्सली एक्सेप्टेड यूनिट से गिवन क्वांटिटी को कितनी बार मेजर किया जा सकता है। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि एक रूम का लेंथ फाइव मीटर है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर लेंथ के यूनिट के रूप में मीटर का इस्तेमाल किया गया है और रूम का लेंथ यूनिट मीटर का यानी कि एक मीटर का पाँच गुना है। उसी तरह से जब हम बोलते हैं कि शुगर का मास टू किलोग्राम है, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर मास के यूनिट के रूप में किलोग्राम का इस्तेमाल किया जा रहा है और शुगर का मास यूनिट किलोग्राम का यानी कि एक किलोग्राम का दो गुना है। अभी तक हमने जितना भी पढ़ा उसके अकॉर्डिंग बोल सकते हैं कि मेजरमेंट के लिए दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। नंबर वन द यूनिट, जिसको यू से डिनोट किया जाता है, and number two the number, जिसको एन से डिनोट किया जाता है। नंबर से हमें क्या पता चलता है? Number tells us how many times that unit is contained in that quantity. जिस यूनिट से हम एक पर्टिकुलर क्वांटिटी को मेजर कर रहे हैं वो यूनिट उस क्वांटिटी में कितनी बार आता है। इसीलिए मेजरमेंट को एक्सप्रेस करने के लिए एन इंटू यू या एन यू लिखा जाता है। एन यहाँ पर नंबर है और यू यूनिट है। जैसे कि इसका वेट दिया गया है फाइव के जी, इसमें जो फाइव है ना वो नंबर है और के जी जो है वो यूनिट है।
चॉइस ऑफ यूनिट, हमें किस यूनिट को चुनना चाहिए ताकि मेजरमेंट बेहतर तरीके से और ज़्यादा एक्यूरेटली हो सके। मेजरमेंट के लिए हमें उस यूनिट को चुनना चाहिए जिसमें कि ये दो प्रॉपर्टीज़ हों। Number one, it should be of convenient size. मतलब अगर हमें बहुत लंबे डिस्टेंस को मेजर करना हो, जैसे कि दो सिटी के बीच के डिस्टेंस को मेजर करना हो, तो उसके लिए हम किलोमीटर का इस्तेमाल करेंगे, मीटर का नहीं। लेकिन अगर हमें टेबल की लंबाई मेजर करनी हो तो उसके लिए हम मीटर का इस्तेमाल करेंगे, उसके लिए किलोमीटर का इस्तेमाल नहीं करेंगे। And number two, it must be universally accepted. जिस भी यूनिट का हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो पूरी दुनिया में एक्सेप्ट किया जाता हो। जैसे कि लेंथ के यूनिट के तौर पर मीटर को, सेंटीमीटर को, किलोमीटर को पूरी दुनिया में एक्सेप्ट किया जाता है। मीटर की लंबाई यहाँ पर जितनी है, दुनिया के हर कंट्री में मीटर की लंबाई उतनी ही होती है। इस तरह से हमें उसी यूनिट का इस्तेमाल करना चाहिए जिसका वैल्यू हर जगह और हर समय सेम रहता हो। हमें उस यूनिट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए जिसका वैल्यू जगह के हिसाब से या टाइम के हिसाब से चेंज होता हो। इसीलिए हम बोल सकते हैं कि किसी भी क्वांटिटी को मेजर करने के लिए उसी क्वांटिटी के टाइप का एक फिक्स्ड क्वांटिटी चुना जाता है और देखा जाता है कि वो फिक्स्ड क्वांटिटी कितनी बार दिए गए क्वांटिटी में आ रहा है। मेजरमेंट को प्रॉपर तरीके से डिफाइन करने के लिए हम इतना लिख सकते हैं, measurement is a comparison of an unknown quantity with a known fixed quantity of the same kind. Example के लिए इस बॉक्स का लेंथ हमारे लिए एक अननोन क्वांटिटी है जिसको मेजर करने के लिए हम एक फिक्स्ड क्वांटिटी वन सेंटीमीटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। हमें बस देखना होगा कि इस बॉक्स के लेंथ में वन सेंटीमीटर कितनी बार आता है। अगर वन सेंटीमीटर सिक्स टाइम्स आ गया, मतलब बॉक्स का लेंथ सिक्स सेंटीमीटर हो जाएगा। मेजरमेंट के बाद जो हमें वैल्यू मिलता है उस वैल्यू को मैग्नीट्यूड कहा जाता है। किसी भी क्वांटिटी का मैग्नीट्यूड नंबर से एक्सप्रेस किया जाता है और उसको उसके यूनिट के साथ लिखा जाता है। एग्जाम्पल के लिए अगर हमें दो पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस मेजर करना है तो उसके लिए हम वन मीटर वाले रूलर का इस्तेमाल कर सकते हैं। हम वन मीटर वाले रूलर से इस पूरे डिस्टेंस को कवर करेंगे। अगर ये पूरा डिस्टेंस फिफ्टीन टाइम्स में कवर होता है, इसका मतलब ये हुआ कि दोनों पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस हो जाएगा फिफ्टीन मीटर। इसमें फिफ्टीन लेंथ का मैग्नीट्यूड है और मीटर लेंथ का यूनिट है। Basic physical quantities. A quantity that can be measured is called physical quantity. ऐसे क्वांटिटी जिसको मेजर किया जा सकता है, मापा जा सकता है, उसको फिजिकल क्वांटिटी कहते हैं। और ऐसे फिजिकल क्वांटिटी जिनका इस्तेमाल डेली लाइफ में किया जाता है मेजरमेंट के लिए, उनको बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज़ कहा जाता है। ऐसे चार बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज़ है जिनमें कि पहला है लेंथ, दूसरा है मास, तीसरा टाइम और चौथा टेम्परेचर। नाइनटीन सिक्सटी में दुनिया भर के वैज्ञानिकों के द्वारा इन सभी फिजिकल क्वांटिटीज़ को मेजर करने के लिए कुछ यूनिट्स को एक्सेप्ट किया गया। इन्हीं यूनिट्स को स्टैंडर्ड इंटरनेशनल यूनिट्स कहा जाता है, जिसको शॉर्ट में हम एस आई यूनिट भी कहते हैं। इन चारों फिजिकल क्वांटिटीज़ के लिए ये चार एस आई यूनिट एक्सेप्ट किए गए थे।
लेंथ के लिए मीटर, मास के लिए किलोग्राम, टाइम के लिए सेकेंड और टेम्परेचर के लिए केल्विन। इन चारों एसआई यूनिट का सिंबल भी होता है, जैसे कि मीटर का स्मॉल एम, किलोग्राम का केजी, सेकेंड का एस, केल्विन का कैपिटल के। एसआई यूनिट्स तो बना दिए गए, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि इन एसआई यूनिट्स का इस्तेमाल किसी किसी फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करने के लिए कन्वीनियंटली नहीं किया जा सकता है। ये यूनिट्स या तो बहुत छोटे हो जाते हैं या तो बहुत बड़े हो जाते हैं। एग्जाम्पल के लिए दो सिटीज़ को जोड़ने वाली सड़क का लेंथ अगर हमें मेजर करना हो तो उसके लिए हम मीटर का इस्तेमाल नहीं करते हैं, उसके लिए किलोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। अगर मीटर का इस्तेमाल करेंगे तो बहुत बड़ा न्यूमेरिकल वैल्यू हमें मिलेगा। इतने बड़े लेंथ को मेजर करने के लिए मीटर एक बहुत छोटा यूनिट है। उसी तरह से अगर हमें एक पेंसिल की लंबाई मेजर करनी है तो उसके लिए भी हम मीटर का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। पेंसिल की लंबाई को अक्सर हम सेंटीमीटर में एक्सप्रेस करते हैं, क्योंकि मीटर उसके लिए एक बहुत बड़ा यूनिट है। ऐसे में फिजिकल क्वांटिटी को एक्सप्रेस करने के लिए सब मल्टीपल या मल्टीपल के साथ मिली, सेंटी और किलो जैसे प्रीफिक्सेस का इस्तेमाल किया जाता है। इस टेबल में देखिए हर प्रीफिक्स का मीनिंग दिया हुआ है। मिली का मतलब होता है डिवाइडेड बाय वन थाउजेंड, जिसको कि ten to the power minus three भी, ऐसे ten to the power minus three भी लिखा जाता है। सेंटी का मतलब होता है डिवाइडेड बाय हंड्रेड, जिसको कि ten to the power minus two भी लिखा जाता है। और किलो का मतलब होता है मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड, जिसको कि ten to the power three भी लिखा जाता है। एग्जाम्पल के लिए एक पतले पिन का डायमीटर मीटर में zero point zero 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 one metre लिखने से अच्छा उसको हम मिलीमीटर में लिख सकते हैं 0.1 मिलीमीटर। इसी तरह से दो सिटीज़ के बीच के डिस्टेंस को मीटर में 2000 मीटर लिखने से अच्छा हम 2 किलोमीटर लिख सकते हैं। Convention while writing SI units. SI units लिखते समय हमें कुछ खास बातों का ध्यान रखना चाहिए। नंबर वन, ऐसे यूनिट्स के सिंबल जो कि किसी साइंटिस्ट के नाम पर नहीं बनाए गए हैं उनको हमेशा स्मॉल लेटर में लिखना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए किलोग्राम जो यूनिट है किसी साइंटिस्ट के नाम से नहीं लिया गया है, इसीलिए इसको स्मॉल के और स्मॉल जी लिखेंगे, कैपिटल के जी नहीं लिखेंगे, ऐसा लिखना गलत होगा। उसी तरह से एम के लिए स्मॉल एम लिखना चाहिए, कैपिटल एम लिखना गलत होगा। और सेकंड के लिए स्मॉल एस लिखना है, कैपिटल एस लिखना गलत होगा। नंबर टू, कुछ यूनिट्स के नाम साइंटिस्ट के नाम पर रखे गए थे। जब इनको वर्ड्स में लिखा जाता है, सिंबल में नहीं, वर्ड्स में, जब इनको वर्ड्स में लिखा जाता है तो लोअर लेटर में ही लिखा जाता है। एग्जाम्पल के लिए करंट का जो यूनिट है वो एम्पियर नाम के एक साइंटिस्ट थे, उनके नाम पर रखा गया है। इसीलिए जब भी करंट के यूनिट को वर्ड में लिखा जाएगा, पूरा पूरा लिखा जाएगा, तो स्मॉल ए से लिखकर शुरू करेंगे, A M P E R E, capital A से लिखना गलत होगा। नंबर थ्री, ऐसे यूनिट्स जिनका नाम साइंटिस्ट के नाम पर रखा गया था, जब उनको सिंबल के रूप में लिखा जाता है तब उसको कैपिटल लेटर में लिखा जाता है। एग्जाम्पल के लिए फारेनहाइट के लिए कैपिटल एफ लिखा जाता है, स्मॉल एफ नहीं।
एम्पियर के लिए कैपिटल ए लिखा जाता है, स्मॉल ए नहीं। न्यूटन के लिए कैपिटल एन लिखा जाता है, स्मॉल एन लिखना गलत होगा। और केल्विन के लिए कैपिटल के लिखा जाता है, स्मॉल के लिखना गलत होगा। ऐसे यूनिट्स का अगर आप सिंबल यूज़ करते हैं तब आपको कैपिटल लिखना होगा, लेकिन अगर आप यूनिट के जगह पर पूरा लिखते हैं, जैसे कि फ़ारेनहाइट पूरा लिखते हैं, एम्पियर पूरा लिखते हैं, न्यूटन पूरा लिखते हैं, केल्विन पूरा लिखते हैं, तो वहाँ पर बस आपको स्मॉल लेटर से शुरू करना पड़ेगा, जैसे कि नंबर टू में बताया गया था। रूल नंबर फोर है कि यूनिट्स और उनके सिंबल को कभी भी प्लूरल में नहीं लिखा जाता है। अगर आप एम्पियर्स लिखते हैं तो गलत होगा, न्यूटन्स लिखते हैं तो गलत होगा, केल्विन्स लिखते हैं या फ़ारेनहाइट्स लिखते हैं तो ये सब गलत होगा। उसी तरह से यूनिट्स के रूप में किलोग्राम्स लिखना भी गलत होगा, मीटर्स लिखना भी गलत होगा और सेकेंड्स लिखना भी गलत होगा। नंबर फाइव, जब यूनिट्स को वर्ड्स में लिखा जाता है तो स्मॉल लेटर से ही लिखा जाता है। एग्जाम्पल के लिए मीटर को ऐसे लिखा जाएगा, ऐसे लिखना गलत होगा। केल्विन को ऐसे लिखा जाएगा, ऐसे लिखना गलत होगा। रूल नंबर सिक्स है कि जब भी दो यूनिट्स का प्रोडक्ट निकाला जाता है तो उनके बीच में एक स्पेस छोड़ना जरूरी है। जैसे कि एक यूनिट है न्यूटन, दूसरा है सेकेंड। जब दोनों का प्रोडक्ट निकाला गया तो यूनिट बन गया न्यूटन सेकेंड, लेकिन इसके बीच में एक स्पेस होना जरूरी है। और सेवन नंबर में बताया गया है कि जब एक यूनिट को दूसरे यूनिट से डिवाइड करके एक कंपाउंड यूनिट बनाया जाता है तो उसको हम नेगेटिव पावर्स के टर्म में भी एक्सप्रेस कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए स्पीड का यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड, जिसको कि हम मीटर डिवाइड सेकेंड ऐसे भी एक्सप्रेस कर सकते हैं, लेकिन इसको हम नेगेटिव पावर के रूप में भी एक्सप्रेस कर सकते हैं। यहाँ पर ऊपर में मीटर है, नीचे सेकेंड है। अगर हम सेकेंड को ऊपर लिखना चाहें मीटर के साथ तो सेकेंड पर जितना भी पावर है, यहाँ पर वन पावर है, उसी पावर को नेगेटिव बनाकर ऊपर ले जाया जा सकता है। इसको मीटर और सेकेंड को ऊपर लाके माइनस वन पावर हो जाएगा। इस तरह से भी एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो बस इस क्लास में इतना ही रखते हैं। आई होप आपको मेजरमेंट और इसके इंपॉर्टेंस के बारे में बहुत कुछ नया जानने को मिला होगा। इन्फिनिटी लर्न के कोर्सेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसको जरूर चेक कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली क्लास में ऐसे ही बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।